हेलो एवरिवन आएम लिंकन सागर एंड आइव टोटल एट एर एक्सपिरेंस इन कैड और आइम वर्किंग विट दुकैड एज एक एड कंसल्टेंट नाओ वी आर गोइंग टुकस एबाउट सी एलेस वाट इस सी एलेस एलेस एक ऐसा टॉपिक है जो कि हमारे सिविल इंज ही तो सब्सक्ते से की स्वासिया आरों घर कोई अगर स्वासिया उलेस एक यहारा कोई बिडिवनक करना या कोई भी अगर कंस्ट्रेंट करना तो सबसे पहले सी एलेस की जरूरत परती है जो कि हमारा देखा जातो हर जगे कुस्अन सर्चन की हुज होता है कि मेंत्स use करते हैं अगर हम CLS के बारे में अच्छे से जानने कि CLS किया है और कहां use किया जा सकता है और कैसे use होता है तो साइध हमारा job जो search करने का तरीका है वो थोड़ा सा change हो और हमें job भी आसानी से मिल सकती है क्योंकि हम लोग क्या है कि civil engineering करने करने के बाद सबसे पहले job search करते हैं और हमें सिर्फ यह पता होता है कि हम CAD पर कैसे work करें लेकिन CAD पर work करने के लिए पहले में कुछ projects के वारे में भी पता होना चाहिए तो जो ऐसे हमारा project है CLS लेकिन CLS के बहुत सारे topic है जो कि मैं आप लोगों को आज बताऊंगा इसके बारे में discuss भी करेंगे तो आईए start करते हैं CLS से जैसे इसमें देखिए आपके पास कुछ topics मैंने यहाँ पे दिये हुए है जैसे कि सबसे पहला है हमारा digitization and land survey, L section and cross section, contouring and master plan and revenue plan तो आईए सबसे पहले हम इसके बारे में आपको एक एक topic के बारे में थोड़ा सा introduce करा देते हैं कि कैसे work करता है और यह क्या है तो सबसे पहला topic है हमारा digitization, digitization में क्या होता है कि हम किसी भी image पे autocad पे दुबारा work करके उसे renew कर सकते हैं या उसे digital form में convert कर सकते हैं, इसी process को हम लोग बोलते हैं digitization, यह हमारे civil हो, चाहे mechanical हो, चाहे electrical, यह किसी भी drawing पे work कर सकता है next topic, land survey, land survey क्या होता है, कि अगर हम किसी land पे कोई भी construction करने जा रहे है, तो हमारा सबसे पहला motive होता है कि वो land plane होनी चाहिए, जिसके लिए हम उस पे जो भी total station, auto level, जो कि हमारे survey instrument होते हैं उसके through हम पहले survey करते हैं, और उस data को autocad पे लाकर करके एक drawing create करते हैं, जिससे हम लोग बोलते है land survey, जिससे हमें यह पता चलता है up है, या कितना area down है, जिससे हम cutting feeling आसानी से निकाल सकते हैं, और इसी graph को, जो यह graph generate होता है, इससे हम लोग बोलते है L section, and next is cross section, cross section, जब हम किसी road के अगर बात कर रहे हैं, और अगर linear अगर हम उसका area देखना है, कि कितना up down है, उसी तरीके से अगर उसकी चोडाई की बात की generate होता है, and next is contouring, contouring का use हम लोग जादा तर healing area पर करते हैं, यह भी क्या है, एक survey की heat drying है, जिसमें क्या है कि इसमें cutting area कुछ निकल के आता है, and filling area निकल के आता है, जिसे हम लोग बोलते है, contouring, and next is master plan, जादा तर इसका use हम लोग तब करते हैं, जब हम कोई area develop कर रहे हैं, और आसपास की चीजों को हमें arrange करना हो, इसे हम लोग बोलते है, master plan, and renew plan, यह आपने बहुत अच्छे से सुनोगा, पहले बहुत सारे खसरा plan जो की बनते थे, revenue plan बनते थे, जो की हमारे blue print होते थे, इनको हम क्या करते हैं, आज की date में दुबारा से renew करके, एक नया plan generate करते हैं, कि हमारा यह old plan है, बहुत पहले का, और यह autocad से generate किया गया है, तो यह थोड़ा सा blur है, और यह क्या है, थोड़ा सा ज्यादा अच्छी तरीकी से clear दिख रहा है, इसे हम लोग बोलते है, brand new plan.